Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
I'm superhuman.
समंदर में ये किसी फिल्म की शूटिंग नहीं हो रही है, बल्कि यहाँ पर आर्मी एक बोट को चेज कर रही है जिस पर बहुत सारा cocaine लदा हुआ है। तस्वीरें कोलंबिया की हैं। कोलंबिया में सेना ने एक बोट का तकरीबन बहुत देर तक पीछा किया और फिर उसे पकड़ लिया, लेकिन सोशल मीडिया पर इस भागम भाग का वीडियो काफी वायरल है। इस भागम भाग के पूरे वीडियो में कोलंबियन आर्मी, उसके प्लेन्स और कोलंबियन एयरफोर्स के साथ साथ यूनाइटेड स्टेट्स के साउदर्न कमांड के लोग एक साथ लगे हुए थे ताकि इस सस्पिशियस वेजल को पकड़ा जा सके। दरअसल इस वेजल पर बहुत बड़ी मात्रा में cocaine लदा था, जिसकी जानकारी कोलंबियन पुलिस को मिली थी। जिसके बाद क्या था, कोलंबिया की सेना, एयरफोर्स सब ने एक साथ मिलकर एक पूरा प्लान बनाया और फिर इस बोट को पकड़ लिया। लेकिन इसे पकड़ना इतना आसान नहीं था। बोट का चालक बहुत ही तेज स्पीड से भाग रहा था। जैसे ही बोट के पास कोई भी आता, वो बोट की स्टीयरिंग दूसरी तरफ मोड़ देता। ऐसा करते हुए बहुत वक्त निकल गया, लेकिन हाथ न लगा ये cocaine ड्राइवर। सूचना थी कि इस बोट पर तकरीबन 3.3 टन cocaine क्लोरोहाइड्रेट लदा हुआ था, जिसके बाद इसको पकड़ना बेहद जरूरी था। भागम भाग में आखिरकार ये बोट वाला पकड़ा गया। जैसे ही उसने पाया कि वो चारों तरफ से घिर गया है और आर्म्ड फोर्सेस ने उस पर बंदूक तान दी है, इसके बाद उसने खुद को पुलिस के हवाले कर दिया। सेना और अमेरिकी सेना के सहयोग से इस ऑपरेशन को सफल बनाया गया है, लेकिन ये इतना आसान नहीं था। तस्वीरों में देखकर आप समझ सकते हैं कि इस बोट पर तकरीबन 5 लोग थे, जिसमें से 3 कोलंबियन थे, एक वेनेजुएला का था और एक होंडुरन था। पांचों लोग 3.3 टन cocaine क्लोरोहाइड्रेट लेकर जा रहे थे और तभी सेना ने उन्हें पकड़ लिया। इस ऑपरेशन के बाद Colombian anti narcotics police chief ने बताया कि उन्होंने 1.7 टन cocaine क्लोरोहाइड्रेट बरामद कर लिया है और बहुत सारा एवोकाडो के साथ साथ बहुत सारे नशीली पदार्थ और नशीली गोलियां इस बोट से मिली हैं। आपको बता दें कि कोलंबिया में तकरीबन 2 एंटी नारकोटिक्स के बड़े ऑपरेशन हुए, उसमें से एक ऑपरेशन की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं और दोनों ही ऑपरेशन में तकरीबन 5 टन cocaine को कोलंबियन अथॉरिटी ने जब्त किया है और ये सब कुछ हुआ है अमेरिकी फोर्स के साथ मिलकर। कोलंबियन आर्म्ड फोर्स और अमेरिकी सेना ने साथ मिलकर ऐसे 2 ऑपरेशंस को अंजाम दिया। सैन एंड्रियाज आइलैंड के पास 3.3 टन cocaine हाइड्रोक्लोराइड के साथ भी लोगों को पकड़ा गया है। आपको बता दें कि यह पूरा इलाका इस वक्त सबसे ज्यादा नशे की गिरफ्त में है और इस इलाके से सबसे ज्यादा तस्करी हो रही है। पुलिस छोड़िए, सेना और अमेरिकी सेना दोनों साथ मिलकर इस पूरे इलाके में ऑपरेशंस को अंजाम दे रही है।
जैसे ही तस्करों को लगा कि अब सेना उन्हें पकड़ लेगी, उन्होंने भागना शुरू किया, लेकिन जब उन्हें यह महसूस हुआ कि अब सेना ने उन पर बंदूक तान दी है तो उन्होंने अपने दोनों हाथ उठाकर सरेंडर कर दिए, जिसके बाद सेना ने उनकी बोट को भी अपनी गिरफ्त में ले लिया है और बोट पर लदा हुआ सारा cocaine सेना ने जब्त कर लिया है। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.